नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। अपना Uttarakhand में खबरों का रुख कर लेते हैं। Uttarakhand के प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता और पूर्व दर्जा राज्य मंत्री डॉक्टर गणेश उपाध्याय ने गौरी कला निवासी शहीद देव बहादुर के निवास स्थान पर जाकर उनके परिजनों से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने 18 जुलाई 2020 को शहीद हुए देव बहादुर के परिजनों से Uttarakhand सरकार की ओर से आर्थिक मदद और अन्य सुविधाओं के बारे में जानकारी ली। लेकिन Uttarakhand सरकार की तरफ से शहीद के परिवार को आर्थिक मदद और अन्य सुविधाएं देने की घोषणा के बावजूद किसी भी प्रकार की कोई मदद न करने पर गंभीर नाराजगी भी जताई। डॉक्टर गणेश उपाध्याय ने कहा कि Uttarakhand सरकार सैनिक धाम और शहीद सम्मान यात्रा जैसे ढोंग रचकर शहीदों का खुलेआम अपमान कर रही है। एक तरफ बीजेपी सरकार सैन्य धाम निर्माण और शहीद सम्मान यात्रा निकाल रही है, वहीं दूसरी ओर शहीद सैनिकों के परिवार की आर्थिक मदद करने की हवाई घोषणा से बीजेपी सरकार के शासन के कथनी और करनी का भेद साफ नजर आ रहा है।
मैं तो इस मामले में कम से कम 2-3 बार आ चुका हूँ। 18 जुलाई को एक होनहार देश के लिए शहीद हुआ हमारा सैनिक स्वर्गीय देव बहादुर सिंह, लेकिन आज 16वां महीना लगभग होने को है। जिला कल्याण अधिकारी कहिए या सरकार स्टेट गवर्नमेंट Uttarakhand कहिए, केवल इस तरफ उदासीनता का माहौल दिखाई दे रहा है। और जब मुख्यमंत्री शहीद देव बहादुर सिंह के द्वार का उद्घाटन करने यहाँ क्षेत्रीय विधायक द्वारा बनाए गए विधायक निधि द्वारा करने आए थे, तो सर्वप्रथम उन्हें कुछ चेक लेके, जॉब का लेटर लेके उनके परिवार को देना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं किया।
लड़का तो बार बार जिला सैनिक बोर्ड में जाता रहता है, वहाँ यही कहते हैं कि कार्य प्रोसेस पे, कार्य प्रोसेस पे, लेकिन कोई क्लियर नहीं बताता है कि कहाँ पे प्रोसेस पे चल रहा है। कोई कहता है देहरादून में है फाइल, कोई कहता है डीएम कोर्ट में है। अभी इसका कोई हमें पता नहीं चल पा रहा है। वो लड़के चक्कर लगा लगा के परेशान है।
Uttarakhand के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और राज्य सरकार पर घसियारी योजना के नामकरण के जरिए Uttarakhand की महिलाओं का अपमान करने का आरोप लगाया है। इसके साथ ही उन्होंने अमित शाह की ओर से उन पर लगाए गए आरोपों को खारिज करते हुए कहा कि डेनिश शराब आज बीजेपी के राज में ही बिक रही है, इससे किसी की मौत होने की अब तक जानकारी नहीं है। शाह की चुनौती स्वीकार कर उन्होंने कहा कि वो किसी भी स्थान पर अमित शाह से बहस करने को तैयार हैं। साथ ही राज्यवासियों को अमित शाह के दौरे और संबंध से निराशा हाथ लगी है।
देखिए, मंच पर कौन नेता किस तरीके की बात कह के जा रहा है, मैं उनकी सब बातों को टिप्पणी के लायक नहीं समझता, मगर गृह मंत्री के मुंह से निकला हुआ शब्द जब उन्होंने जुम्मे की नमाज को लेकर के, शुक्रवार की नमाज को लेकर के कहा है, तो मैं उनसे कहना चाहता हूं कि सारी अपनी फौज, फर्रा, सीबीआई इत्यादि जो भी जितने उनके पास विंग हैं सबको लगा दें और वो नोटिफिकेशन, वो अधिसूचना दिखा दें जिस अधिसूचना में हमारी सरकार ने शुक्रवार की नमाज अदा करने के लिए छुट्टी घोषित की है।
विकासनगर चकराता तहसील में दर्दनाक सड़क हादसा हो गया। वहीं सड़क हादसे में 12 लोगों की मौत हो गई। इसी के साथ कई लोग हादसे में घायल बताए जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि यूटिलिटी बस अनियंत्रित होकर गहरी खाई में गिर गई, जिससे ये दर्दनाक हादसा हुआ। फिलहाल राहत बचाव का कार्य अभी भी जारी है और अभी आधिकारिक तौर पर हादसे में मृतकों की संख्या की पुष्टि नहीं हो पाई है। तो आपको बता दें, विकासनगर में ये बड़ा हादसा हुआ है। देहरादून के विकासनगर तहसील में यह हादसा हुआ है। दरअसल एक बस खाई में गिर गई, जिसमें हादसे में 11 से ज़्यादा लोगों की मौत की जानकारी मिल रही है, जबकि कई लोगों के घायल होने की भी जानकारी है। हालांकि आपको ये भी बता दें कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने जांच के आदेश भी दे दिए हैं। साथ ही राहत बचाव कार्य लगातार जारी है, लोगों को वहां से निकालने का काम किया जा रहा है, लेकिन अभी आधिकारिक तौर पर मृतकों की संख्या की पुष्टि नहीं की गई है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने देहरादून के विकासनगर के चकराता क्षेत्र में हुए दर्दनाक हादसे पर गहरा शोक व्यक्त किया है। उन्होंने ईश्वर से मृतकों की आत्मा को शांति और परिजनों को दुख सहने की शक्ति प्रदान करने की प्रार्थना की है। मुख्यमंत्री ने जिला शासन को तेजी से राहत और बचाव कार्य करते हुए घायलों को तत्काल उपचार उपलब्ध कराने के निर्देश भी दिए हैं।
आज बड़ी दुखद घटना हुई है। गाड़ी में 25 लोग सवार थे, जिसमें से 13 लोगों की अभी सूचना मिली है कि उनकी जान चली गई है। हमारी बहुत गहरी संवेदनाएं उनके परिवार के प्रति हैं जिनकी जान गई है। जो घायल हैं उनके लिए हर संभव हमारी सरकार हर उपचार के लिए, उनकी सहायता के लिए हर संभव हम कोशिश कर रहे हैं, हर संभव सहायता करेंगे। साथ ही चूँकि इस प्रकार की ओवरलोडिंग और ये परिवहन विभाग को हमने सख्त निर्देश किए हैं कि इस प्रकार की कोई भी बात आती है तो निश्चित रूप से उस पर कड़ी कार्रवाई हो और इस पर मजिस्ट्रेशियल जांच के भी आदेश कर दिए गए हैं। हमारे डीएम कमिश्नर सभी लोग जो है मौके पर जा रहे हैं। साथ में हमारे मंत्री गणेश जोशी जी को भी वहाँ के लिए कहा गया, वो भी वहाँ जा रहे हैं। और इस प्रकार की घटनाएं न हो इसके लिए मैं सभी। आज बड़ी दुखद घटना हुई है। गाड़ी में 25 लोग सवार थे, जिसमें से 13 लोगों की अभी सूचना मिली है कि उनकी जान चली गई है। हमारी बहुत गहरी संवेदनाएं उनके परिवार के प्रति हैं जिनकी जान गई है। जो घायल हैं उनके लिए हर संभव हमारी सरकार हर उपचार के लिए, उनकी सहायता के लिए हर संभव हम कोशिश कर रहे हैं, हर संभव सहायता करेंगे। साथ ही चूँकि इस प्रकार की ओवरलोडिंग और ये परिवहन विभाग को हमने सख्त निर्देश किए हैं कि इस प्रकार की कोई भी बात आती है तो निश्चित रूप से उस पर कड़ी कार्रवाई हो और इस पर मजिस्ट्रेशियल जांच के भी आदेश कर दिए गए हैं। हमारे डीएम कमिश्नर सभी लोग जो है मौके पर जा रहे हैं। साथ में हमारे मंत्री गणेश जोशी जी को भी वहाँ के लिए कहा गया, वो भी वहाँ जा रहे हैं। और इस प्रकार की घटनाएं न हो इसके लिए मैं सभी से अनुरोध भी करता हूँ कि निकट भविष्य में कोई भी इस प्रकार की ओवरलोडिंग, अत्यधिक जो दबाव है वो न करें, जिससे कि हम लोग सभी लोग अपने स्वयं जागरूक होकर इन सभी घटनाओं को रोक सकें।
रुड़की के भारापुर क्षेत्र में दर्जन भर से ज्यादा चरखियों में कोल्हू मालिक खुलेआम रबड़ का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे आसपास के लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। पर ये कोल्हू मालिक गन्ने से बनने वाली खोई का गत्ता बनाने वाली फैक्ट्रियों को भारी दामों में बेच रहे हैं और खोई के बदले गुड़ बनाने के लिए रबड़ का इस्तेमाल हो रहा है, जिससे होने वाले प्रदूषण से आसपास के लोगों का जीना मुहाल हो गया है। साथ ही कई बीमारियों का डर भी इन लोगों को सताने लगा है। पर थोड़े पैसों के लालच में चरखी मालिक हर दिन भारी मात्रा में ट्रैक्टर ट्रॉली भरकर रबड़ मंगवाकर चरखियों में चला रहे हैं। इस मामले में पॉल्यूशन अधिकारी का कहना है कि उनके संज्ञान में मामला अभी आया है, जिसको लेकर वो इस संबंध में कार्रवाई करेंगे।
इसमें क्या है, मैं वही बता रहा हूँ कि हमारा जो जुडिक्शन है वो मेरे एरिया के भीतर जो भी है, जो कार्रवाई की जो पावर है उसमें एयर और वाटर एक्ट में है, और एयर वाटर एक्ट में कहीं प्रोविज़न में कोल्हू का कोई स्पष्ट उल्लेख नहीं है। और इस तरह के यदि है तो मैंने आपको कहा ना, यदि सिस्टम जो पॉल्यूशन कंट्रोल डिवाइस, जो मिनिमम पॉल्यूशन कंट्रोल डिवाइस लग सकती है, उसको लगाने के बाद उसको संचालन।
ऋषिकेश एम्स के न्यू साई मेडिकल स्टोर के संचालक के ग्राहकों के साथ बदसलूकी और मनमानी के मामले बढ़ते नजर आ रहे हैं। एक बार फिर एम्स में भर्ती 4 साल की मासूम के इलाज में जरूरत वाली दवाइयों को देने से इनकार करने का मामला सामने आया है। आरोप लगा है कि न्यू साई मेडिकल स्टोर के संचालक ने ये हरकत ये कहते हुए दवाई देने से मना कर दिया कि पर्चे में लिखी सभी दवाइयां उनके यहाँ से लेनी पड़ेंगी, नहीं तो वो कोई भी दवाई नहीं देंगे। दवाई नहीं मिलने पर मासूम के पिता ने 2 मेडिकल स्टोर पर दवाई लेने गए, वहां पर भी दवाई लेने में मायूसी ही हाथ लगी। मासूम के पिता ने आरोप लगाया कि न्यू साई मेडिकल स्टोर के संचालक ने उनका पीछा कर अन्य मेडिकल स्टोर संचालकों को उन्हें दवाई देने से मना कर दिया। मामले की जानकारी आपातकालीन नंबर 112 से पुलिस कंट्रोल रूम में दी गई। सूचना मिलते ही ITPL police चौकी से चीता पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस के कहने के बावजूद भी मेडिकल स्टोर संचालक ने दवाइयां नहीं दी। इस मामले को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि मेडिकल स्टोर संचालक पुलिस के खौफ को भी धत्ता बत्ता दे रहे हैं। यूनेस्को से विश्व धरोहर दर्जा प्राप्त और जैव विविधता से भरी चमोली जिले के लोकपाल क्षेत्र में स्थित फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान आज शीतकाल के लिए पर्यटकों के लिए बंद कर दी जाएगी। पार्क प्रबंधन ने इसकी पूरी तैयारी कर ली है और इस साल करीब 9,404 पर्यटकों ने फूलों की घाटी का दीदार किया। घाटी में आने वाले पर्यटकों को अगले साल जून तक इंतजार करना पड़ेगा और इस साल घाटी में 9,404 पर्यटक पहुंचे और इनमें से 15 विदेशी पर्यटक शामिल रहे। इस साल विभाग को 13 लाख से ज्यादा रुपए का राजस्व भी प्राप्त हुआ है। तो आपको बता दें, चमोली में फूलों की घाटी आज पर्यटकों के लिए बंद हो चुकी है। ऐसे में आपको बता दें, इस साल पर्यटकों की संख्या 9,000 से ज्यादा रही। अब लेकिन पर्यटकों को वहां घाटी में जाने के लिए अगले साल जून तक का इंतजार करना पड़ेगा।
घाटी राष्ट्रीय पार्क प्रतिवर्ष की भांति इस वर्ष भी जो है ये आज 31 अक्टूबर को शाम 5 बजे देशी विदेशी पर्यटकों के लिए बंद कर दिया गया है। इस वर्ष फूलों की घाटी राष्ट्रीय पार्क में 9404 पर्यटक गए हैं, जिनमें से 15 विदेशी टूरिस्ट गए हैं और वन विभाग को 13,93,575 रुपये का राजस्व प्राप्त हुआ है।
रुड़की विकास प्राधिकरण ने अवैध रूप से चल रहे निर्माण कार्यों पर ताबड़तोड़ कार्रवाई करते हुए मोंटफोर्ट स्कूल के पास और शेरपुर में HRDA की तरफ से अवैध निर्माण के खिलाफ अभियान के अंतर्गत बड़ी कार्रवाई की है। साथ ही साथ प्राधिकरण की टीम की तरफ से भगवानपुर, चंदनपुर और रहमतपुर क्षेत्र में भी 5 स्थानों पर बिना प्राधिकरण की अनुमति के चल रहे निर्माण कार्यों को रुकवाया है। आपको बता दें कि रुड़की क्षेत्र में विकास प्राधिकरण की टीम बिना प्राधिकरण की टीम की अनुमति के क्षेत्र में चल रहे निर्माण कार्यों पर समय समय पर कार्रवाई करती रहती है।
एक बार हमारे विभिन्न आपके माध्यम से और जन शिकायतों के माध्यम से कई शिकायतें प्राप्त हो रही थी कि जो है सील तोड़ के निर्माण किए जा रहे हैं, तो उस पर हमने आज जो है दो कार्रवाई की हैं। एक दो जो है हरिद्वार रोड पर स्थित हैं और जो है उन पर उनके वो पहले भी सील की गई थी और उसके बाद निर्माण कर लिया गया था, जारी था, और उस पर मैंने सील की है और मैं उनके विरुद्ध अब FIR की कार्रवाई करने जा रहा हूँ। तो मैं मीडिया का धन्यवाद हमेशा करता रहा हूँ कि जो है जो भी शिकायतें आती हैं और जो ये इस टाइप के 1973 Uttarakhand नगर नियोजन एक्ट का उल्लंघन करते हैं, तो मैं मीडिया का हमेशा धन्यवाद देता रहा।
हरिद्वार में देवेंद्र प्रधान के काफिले के तेलीवाला गांव में पहुंचने पर कार्यकर्ता और ग्रामीण काफी उत्साहित नजर आए। उन्होंने पार्टी कार्यकर्ताओं को संगठन को मजबूती देने और पार्टी की नीतियों को जन जन तक पहुंचाने के लिए कार्य करने को कहा। वहीं देवेंद्र प्रधान ने कहा कि अगर पार्टी हाईकमान से उन्हें टिकट दिया जाता है और वो विधायक के रूप में क्षेत्र में आते हैं तो देवेंद्र प्रधान लोगों की सेवा के लिए हमेशा उनकी तरफ से खड़े रहेंगे। किसी भी व्यक्ति को अपनी शिकायत लेकर इधर उधर नहीं भागना पड़ेगा। क्षेत्र का विकास और आम जन की सेवा ही देवेंद्र प्रधान की प्राथमिकता रहेगी। तो आपको बता दें, सैकड़ों ग्रामीणों और बीजेपी कार्यकर्ताओं ने देवेंद्र प्रधान का स्वागत किया। तस्वीरें देख सकते हैं, ज्वालापुर के गांव तेली पहुंचे थे देवेंद्र प्रधान, जहां पर सभी ने उनका भव्य स्वागत किया और ऐसे में उन्होंने कहा कि हम हर किसी की जनमानस की समस्याओं के लिए, परेशानियों के लिए आगे खड़े रहेंगे और हर किसी की मदद करेंगे।
ज्वालापुर विधानसभा में लगभग 1-1.5 महीने से मेरे दौरे चल रहे हैं और कार्यकर्ताओं के अंदर बहुत ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी को लेकर उत्साह है। मैं जहां भी जा रहा हूं, जहां मेरी बैठकें हो रही हैं, उन सबसे मैं अपने कार्यकर्ताओं को जागरूक करने का काम कर रहा हूं और सब लोगों को कह रहा हूं एकजुट होकर, क्योंकि चुनाव आ रहा है, अपने क्षेत्र में सक्रिय हो जाएं। सभी जो हमारे कार्यकर्ता जो निष्क्रिय भी हो गया है उसके भी घर जाकर उसे सक्रिय करें ताकि चुनाव में आने वाले इसमें सबकी भागीदारी सुनिश्चित हो। नहीं, दावेदारी तो है ही, हर कार्यकर्ता का अधिकार है, वो तो दावा तो कोई भी कर सकता है, लेकिन ये निर्णय लेना हाईकमान का काम है।
लालकुआं में उप जिलाधिकारी मनीष कुमार ने कोतवाल संजय कुमार के साथ सेंचुरी पेपर मिल से निकल रहे केमिकल युक्त जहरीले नाले का निरीक्षण किया। उप जिलाधिकारी मनीष कुमार ने बिंदु खत्ता के घोड़ा नाला बैरिंग पट्टा सहित संबंधित क्षेत्रों का भी निरीक्षण किया। वहीं मौके पर ही गंदे नाले की वीडियोग्राफी पर अधिकारियों को केमिकल युक्त पानी की सैंपलिंग करने के निर्देश भी दिए।
नैनीताल के क्षेत्रों में जिलाधिकारी धीरज सिंह गर्ब्याल लगातार आपदा प्रभावित क्षेत्रों का निरीक्षण कर रहे हैं। उन्होंने तल्ला रामगढ़ आपदा प्रभावित क्षेत्र रामगढ़ तल्ला बाजार का स्थलीय निरीक्षण किया और प्रभावितों को घर घर जाकर सहायता चेक भी वितरित किए गए। जिलाधिकारी गर्ब्याल ने आपदा से प्रभावित लोगों की समस्याएं सुनी और तुरंत समस्याओं का निराकरण कराने के निर्देश भी मौके पर संबंधित अधिकारियों को दिए। उन्होंने रामगढ़ जमरानी नाले से हुए रामगढ़ तल्ली बाजार में घरों दुकानों को हुए नुकसान का भी स्थलीय निरीक्षण किया। तो आपको बता दें, डीएम ने आपदा प्रभावित क्षेत्रों का निरीक्षण किया। नैनीताल में ये तस्वीरें देख सकते हैं। साथ ही जो प्रभावित लोग थे, प्रभावित जगह थी, वहां का निरीक्षण किया और ऐसे में लोगों को भी राहत राशि के चेक भी वितरित किए। रुड़की के त्रिपुरा में पिछले एक सप्ताह से हो रहे नरसंहार आगजनी को लेकर आजाद समाज पार्टी ने बीजेपी सरकार को जिम्मेदार ठहराते हुए जल्द ही आंदोलन की चेतावनी दी है। मंगलौर के आजाद समाज पार्टी के वरिष्ठ नेता काजी मोहसिन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि पिछले एक सप्ताह से त्रिपुरा में एक समुदाय के मकान और धर्म स्थल जलाए जा रहे हैं, जिसमें बीजेपी सरकार की साजिश साफ नजर आ रही है। हालांकि इस मामले में त्रिपुरा के हाईकोर्ट ने संज्ञान लिया है, पर सरकार की मंशा इस मामले में ठीक नहीं नजर आती है, जिसको लेकर उन्होंने चेतावनी भी दी कि सरकार वहां के हालात को या तो जल्द ही काबू में करे, नहीं तो आजाद समाज पार्टी इस मामले में आंदोलन को बाध्य होगी।
बांग्लादेश के अंदर दुर्गा पूजा पंडाल का एक मामला होता है जिसकी वीडियोज़ और फुटेजेस हिंदुस्तान में सर्कुलेट की जाती हैं। किसी दूसरे मुल्क के अंदर होने वाली घटना के ऊपर हिंदुस्तान के अंदर कुछ हिंदू आउटफिट्स जो हैं, जो फंडेड एंड ऑपरेटेड हैं, जिनको सरकार का संरक्षण प्राप्त है, उनके द्वारा हिंदुस्तान के माइनॉरिटीज़ के ऊपर हमले किए जाते हैं, मस्जिदें तोड़ दी जाती हैं, लोगों के घर जलाए जाते हैं। हालांकि आज त्रिपुरा के हाई कोर्ट ने इसके ऊपर संज्ञान लिया है, तलापत्रा साहब हैं और महांती साहब हैं जस्टिस, उन्होंने इसके ऊपर संज्ञान लिया है और कहा है, सुओ मोटो कॉग्निजेंस लिया है और कहा है कि इसके ऊपर रोक लगाई जानी चाहिए। लेकिन ये वायलेंस चलते हुए पिछले महीने की 26 तारीख से चल रहा है वायलेंस।
चार धाम देवस्थानम प्रबंधन बोर्ड को लेकर गठित उच्च स्तरीय समिति में चार धामों से 9 सदस्य नामित किए गए हैं। सचिव धर्मसव हरिचंद्र सेमवाल ने नामित सदस्यों के आदेश भी जारी किए हैं। तीर्थ पुरोहितों की देवस्थानम बोर्ड को भंग करने की मांग पर सरकार ने पूर्व राज्यसभा सांसद मनोहर कांत ध्यानी की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय समिति का गठन किया था और इस समिति में चार धामों से तीर्थ पुरोहितों को सदस्य नामित करने का फैसला लिया गया था, जिसके बाद शासन ने समिति में 9 सदस्य नामित करने के शासन आदेश जारी किए हैं। ऐसे में बद्रीनाथ धाम से विजय कुमार ध्यानी को नामित किया गया। वहीं 25 अक्टूबर को समिति के अध्यक्ष मनोहर कांत ध्यानी ने मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी को देवस्थानम बोर्ड पर अंतरिम रिपोर्ट भी सौंपी थी।
Uttarakhand में डेंगू के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए रुद्रपुर नगर निगम प्रशासन अलर्ट दिखाई दे रहा है। नगर निगम की तरफ से रुद्रपुर के 40 वार्डों में फॉगिंग कराई जा रही है और डेंगू के मच्छर ना हो इसके लिए भी दवाइयों का छिड़काव किया जा रहा है। आपको बता दें कि Uttarakhand के रुड़की में डेंगू ने सैकड़ों लोगों को अपनी चपेट में ले लिया है। इसी को देखते हुए रुद्रपुर नगर निगम प्रशासन की तरफ से डेंगू से बचाव के लिए शहर में फॉगिंग, ब्लीचिंग पाउडर का छिड़काव किया जा रहा है ताकि डेंगू के मच्छर ना हो सकें और लोगों को डेंगू से बचाया जा सके। वहीं रुद्रपुर के ट्रांजिट कैंप में 5 फॉगिंग मशीनों के शिवनगर, संजय नगर, खेड़ा कॉलोनी, रविंद्र नगर, फूलसुंगा में फॉगिंग कराई गई ताकि क्षेत्र की जनता को डेंगू के प्रकोप से बचाया जा सके। और इसी के साथ फिलहाल इसका बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए News World India.